सब्सक्राइब कीजिए techno vikrant Channel को और बेल आइकन बजाइए, ऑल कीजिए लेटेस्ट अपडेट वीडियो देखने के लिए। Hello Dosto, techno vikrant में आप सभी का स्वागत है। Finally Realme C12 and C15 के अंदर Realme UI 2.0 का C.11 का अपडेट जो है रोलिंग आउट होना स्टार्ट हो चुका है। और इस अपडेट को करने के बाद क्या कुछ नए चेंजेस देखने को मिलता है, कौन से बग्स फिक्स हुए हैं, साथ ही क्या है इसका अपडेट लॉग, सभी कुछ बताने वाला हूं दोस्तों, पूरा वीडियो देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं Realme C12 and C15 का मॉडल नंबर RMX2189 है एंड RMX2180 है। और इन दोनों डिवाइसेस का जो अपडेट वर्जन है C.11 है और ये ऑफिशियल वर्जन है दोस्तों, I mean stable update है। और इस अपडेट का जो साइज है 793 MB का है दोनों ही डिवाइसेस का। और इसका रोल आउट डेट जो है 19 मार्च 2022 है। तो ये रहा इसका बेसिक सॉफ्टवेयर इंटरफेस। और अब बात की जाए इसके अपडेट लॉग की, तो यहाँ पर अपडेट लॉग में सबसे पहले चेंज की बात करें तो सिक्योरिटी के अंदर February and March, I mean March fifth 2022 के साथ करंट मंथ का latest enhance Android security patch देखने को मिलता है इस अपडेट के साथ। इसके अलावा बात की जाए अगले चेंज की तो सिस्टम के अंदर यहाँ पर सिस्टम में जो भी छोटे मोटे नॉन इशू थे, बग्स वगैरह देखने को मिलता था, उसको यहाँ पर फिक्स करके पूरे के पूरे सिस्टम परफॉर्मेंस और उसके ओवरऑल सिस्टम स्टेबिलिटी को ऑप्टिमाइज एंड इम्प्रूव किया है, जिससे कि और भी बेटर एक्सपीरियंस देखने को मिलता है इस अपडेट के साथ। साथ ही दोस्तों कुछ कुछ यूजर को कभी-कभी जो है लेगिंग इशू देखने को मिलता था, तो उसको भी इस अपडेट के थ्रू फिक्स कर दिया है। यहाँ पर दोस्तों मेरे को अभी तक कोई भी लेगिंग इशू देखने को नहीं मिला है। साथ ही जो Realme lab के अंदर डुअल मोड ऑडियो फंक्शन है उसमें प्रॉब्लम देखने को मिलता था, तो उसको यहाँ पर ऑप्टिमाइज करके और भी बेटर कर दिया है, जिससे कि अब डुअल मोड ऑडियो यूज करते हैं तो आपको बेटर एक्सपीरियंस देखने को मिलता है। साथ ही साथ अगर आप प्ले स्टोर से कोई सा भी ऐप्स वगैरह डाउनलोड करते हैं तो उस टाइम पर जो ऐप्स है वो इंस्टॉल होता है तो होम स्क्रीन में जो एंड्रॉयड का लोगो रहता है उस टाइप का आइकन देखने को मिल जाता है। तो इस प्रॉब्लम को इस अपडेट के थ्रू फिक्स कर दिया है, जिससे कि अब अगर आप प्ले स्टोर से कोई सा भी ऐप्स वगैरह डाउनलोड करते हैं, इंस्टॉल करते हैं, तो आपको उसी ऐप्स का ही आइकन देखने को मिलता है।
एंड गाइस बात की जाए इस अपडेट के बाद इसके बैटरी परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पर दोस्तों जो बैटरी परफॉर्मेंस है वो स्लाइटली अपग्रेड देखने को मिलता है। जो बैटरी ड्रेनिंग का प्रॉब्लम होता था उसको यहाँ पर रिड्यूस करके बैटरी परफॉर्मेंस को, बैटरी यूजेस को ऑप्टिमाइज करके इम्प्रूव कर दिया है, जिससे कि अब better battery backup, battery usage देखने को मिलता है। एंड गाइस बात की जाए इस अपडेट के बाद गेम स्पेस के अंदर 4D vibration and voice changer features की, तो यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं दोस्तों, आपको कोई सा भी 4D vibration and voice changer features देखने को नहीं मिलता है, आपको ओल्ड वाला ही गेम स्पेस देखने को मिलता है। बट यहाँ पर जो गेम का परफॉर्मेंस है उसको यहाँ पर थोड़ा बूस्ट कर दिया है। जो बीच बीच में लेगिंग वगैरह देखने को मिलता था उसको यहाँ पर रिड्यूस करके गेम के परफॉर्मेंस को और भी अच्छे से ऑप्टिमाइज कर दिया है, जिससे कि जो गेम प्ले है वो और भी स्मूथ और स्टेबल गेम प्ले देखने को मिलता है। बट यहाँ पर दोस्तों अगर आप गेम वगैरह खेलते हैं तो उस टाइम पर थोड़ा हीटिंग इशू देखने को मिल जाता है। तो ये रहा दोस्तों Realme C12 and C15 का full update log, change log. दोस्तों ये अपडेट आपको मिला है कि नहीं मिला है मुझे कमेंट करके जरूर बताना। तो इतना ही था दोस्तों इस वीडियो में। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care दोस्तों।